जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और हमेशा आप लोगों से कहता हूं और कहता रहूंगा कि अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए और साथ में उसे एक युद्ध स्तर पर लेके जाइए। छात्रों, हमारा उद्देश्य होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस और उसमें कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं और कैसे प्रश्न पूछे गए हैं और कैसे पूछे प्रश्न जा सकते हैं, तो इन पे हम क्या करेंगे, इसमें बल देंगे इस सत्र में। आप जैसा कि जानते हैं निरंतर हम प्रश्न करते हुए जा रहे हैं। पहला हमारा सेशन रहा है भारतीय भूगोल का, जो बच्चा पहली बार देख रहा होगा उस सत्र को देखे और उन बच्चों से निवेदन करना चाहूँगा जो इस सत्र को देखते हैं और आखिरी में जो है प्रश्न का उत्तर नहीं देते, उनसे मैं निवेदन करना चाहूँगा कि ज़रूर जो है आखिरी में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन प्रश्नों का उत्तर दें। तो आइए हम सत्र स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आज का वच-, शुभ वचन, शुभ वचन कुछ इस प्रकार से समझें कि जीत और हार जो है आपकी सोच पर निर्भर करता है। याद रखिएगा छात्रों, जीत और हार जो है वो आपके सोच पे निर्भर करता है। अगर मान लिए तो हार है और ठान लिए तो आपका जीत है। इसी उद्देश्य, इसी उमंग और इसी उत्साह के साथ अब जो है हम अपना सत्र प्रारंभ करते हैं, जो कि भारत का इतिहास से संबंधित है। भारत का इतिहास हमारा चल रहा है विषय, प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं, ठीक है, एंशिएंट पोर्शन हम कवर कर रहे हैं। वैदिक काल का ये पार्ट टू है, इससे पहले पार्ट वन हो चुका है। जो छात्र पहली बार इस सत्र को देख रहा है वो जाके पहला सेशन जरूर देखे, जिसमें कि ऋग्वैदिक काल का जो है सारे प्रश्न देखे गए हैं, कराए गए हैं और आपका उसकी डिटेलिंग भी उसमें हुई है। ओके, प्रशासनिक संबंध संबंधित जितने भी डिटेलिंग है उसमें की गई है। आइए इसे और आसानी से समझें। यहाँ दिखाई दे रहा है आपका प्राचीन भारत का इतिहास, जो छात्र पहली बार देख रहा है उसे एक बार और समझा दूं। प्राग ऐतिहासिक काल जिसके लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं होते हैं, पाषाण काल, पाषाण काल की हमने डिटेलिंग देखी। डिटेलिंग देखने के पश्चात जो है हमने क्या किया, क्वेश्चंस किया और क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, पूछे जा सकते हैं, उनके तथ्य भी इसमें चर्चा किया गया है। अब यहाँ दिखाई दे रहा है आद्य ऐतिहासिक काल, तो आद्य ऐतिहासिक काल में आता है आपका जिसके लिखित साक्ष्य प्राप्त होते हैं लेकिन उसे पढ़ा नहीं जा सकता, मतलब indus valley civilization के हम topic wise प्रश्न कर चुके हैं। Topic wise जो है हमने जो है डिटेलिंग भी देखी है साथ में। अब यहाँ प्रारंभ होता है हमारा ऐतिहासिक काल, तो ऐतिहासिक काल में ऋग्वैदिक ईरा का पार्ट वन हो चुका है, अब पार्ट पार्ट टू जो है आज जो है आपका चलने वाला है। तो आइए इसे प्रारंभ करते हैं। यहाँ देख रहे हैं हम, हम जैसे कि मैंने पारंपरिक रूप से बताया कि ऋग्वैदिक काल को दो भागों में विभक्त किया गया। पहला है आपका ऋग्वैदिक काल और दूसरा आपका उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व और आपका एक हज़ार से छह सौ ईसा पूर्व आपका उत्तर वैदिक काल। तो ऋग्वैदिक काल की चर्चा इससे पहले वाले सत्र में हो चुकी है। वन लाइन फैक्ट्स कुछ इस प्रकार से है, यहाँ देख सकते हैं आप। ऋग्वेद में दस मंडल, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्तियां और दस हज़ार पाँच सौ अस्सी जो है आपका श्लोक, श्लोक जो है, है इस प्रकार से याद रख सकते हैं। श्लोक है ये, है ना, यहाँ जो है गड़बड़ी हो सकती है टाइपिंग में।
मतलब जिसे ऋचाएं कहा जा सकता है। पहला और दसवां मंडल जो है बाद में जोड़ा गया है, इसे याद रखना है, ठीक है, इससे प्रश्न पूछता है। जैन अवेस्ता जो कि एक ईरानी ग्रंथ है और आपका ऋग्वेद, ये दोनों जो है एक दूसरे से कहीं ना कहीं सिमिलर मिलते हैं, ठीक है, इस प्रकार के तथ्य याद रखना है। फिर उसके बाद क्या बताया मैंने, ऋग्वेद का जो सातवां मंडल है उसी में ही जो है आपका गायत्री मंत्र की चर्चा है, जिसकी रचना किसने की है, विश्वामित्र ने। इस प्रकार से याद है, पिछले में, पिछले कक्षा में अच्छी तरह से इसकी डिटेलिंग हुई। देन उसके बाद ऋग्वेद में दशराग युद्ध का वर्णन है। दशराग युद्ध से तात्पर्य है पुरु कबीला और आपका भरत कबीला, ये दोनों एक दूसरे से युद्ध करते हैं और आपका भरत कबीले की जीत होती है, जिससे कि भारत का नाम भरत, भा, भारत का नाम भरत पड़ता है, ठीक है। इस प्रकार के तथ्य जो है पिछली कक्षा में हो चुकी है। तो आइए यहाँ से प्रारंभ करते हैं हम उत्तर वैदिक काल, जो कि है आपका एक हज़ार ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व तक, ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है। अब जो है ऋग्वैदिक काल में ऋग्वेद की रचना हुई, इसलिए उसका नाम पड़ गया आपका ऋग्वेदिक, ऋग्वैदिक काल। और उत्तर वैदिक काल में तीन वेदों की रचना हुई, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद की। सामवेद कैसा ग्रंथ है भाई? सामवेद याद रखिएगा, सामवेद जो है आधारित है ऋग्वेद पर, लेकिन इसे भार जो है ये पूरा का पूरा जो है संगीत पे आधारित है, मतलब आपका भारत का संगीत का जनक कहा जाता है इसे। क्या कहा जाता है? भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। संगीत विद्या का इसमें बहुत अच्छी तरह से ज्ञान प्राप्त होता है। उसके बाद याद रखना है मुख्य रूप से ये वेद संगीत से संबंधित है, ठीक है। उसके बाद क्या बताया है कि 1875 इसमें ऋचाएं हैं। यहाँ पर यहाँ पर याद रखना है बच्चों, यहाँ याद रखना है 1875 पूछता है कहीं, कहीं 1810 पूछता है, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। लेकिन मूल ऋचाओं की संख्या अगर कहा जाए तो आपका पंद्रह सौ उनचास मानी गई है, ठीक है। इस प्रकार के तथ्य इसमें याद रखना है, ठीक। उसके बाद याद रखना है यजुर्वेद। यजुर्वेद कैसे याद रख सकते हैं? यजुर्वेद याद रखना है, यजुर्वेद से या से जोड़ के आपका यज्ञ से याद रखना है। यज्ञ एवं कर्मकांड की इसमें जो है उल्लेख प्राप्त होता है हमें। इस प्रकार के तथ्य इससे याद रखना है, जो कि वन लाइनर फैक्ट है और हमेशा पूछता है, ठीक है। अब ये कंफ्यूजन हो रहा होगा सर ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल मैपिंग से नहीं समझा है। चलिए भाई समझ लेते हैं, आइए देखो भाई कैसे नहीं बन रहा भाई ये, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बना लेते हैं भाई इस प्रकार से, ठीक है। याद रखिएगा कि बहुत सारे विद्वानों ने जो है बहुत सारे मत दिए हैं जो पहले सत्र में आप देख सकते हैं जाके, लेकिन यहाँ याद रखना है कि मध्य एशिया से आने का इनका प्रमाण अधिकतर प्रमाणित होता है। क्वेश्चन मैक्स मूलर का पूछा गया है, ठीक। तो यहाँ देखिए सबसे पहले जो है उनका निवास स्थान रहा है सप्त सैंधव प्रदेश, मतलब कि सिंधु नदी के क्षेत्र वाले एरिया में। फिर उसके बाद धीरे धीरे इन्होंने पलायन करते गए और आपका जो कहाँ पहुँच गए, उत्तर प्रदेश और बिहार वाले क्षेत्र में, यहाँ तक के नहीं गए थे। तो इस प्रकार से याद रखना है कि आपका ये आपका किससे संबंधित है, मैपिंग से अगर ट्रेस करें तो ऋग्वैदिक काल जो है आपका कहाँ से संबंधित है, सप्त सैंधव प्रदेश जो कि आपका जम्मू एंड कश्मीर वाले राज्य क्षेत्र में है, और उत्तर प्रदेश और बिहार वाले क्षेत्र में याद रखना है आपका उत्तर वैदिक काल। और उत्तर वैदिक काल में किसकी किसकी रचना हुई, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद की रचना हुई। अथर्ववेद सबसे नवीन वेद कहलाता है, अनार्य द्वारा रचित कहलाता, कहा जाता है। इसकी डिटेलिंग आगे देखेंगे, आइए।
ठीक है, कहाँ थे भाई हम? ठीक है, ये कंप्लीट हुआ अपना। अब याद रखना है अथर्ववेद। अथर्ववेद जो है सबसे नवीन वेद है। ओके, इसके बाद इसमें क्या डिटेलिंग याद रखना है हमें कि इसमें ब्रह्म ज्ञान, औषधि और आपका औषधि विज्ञान और आयुर्वेद की जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, याद रखिएगा ऋग्वेद का उपवेद आयुर्वेद है, लेकिन आयुर्वेद की जानकारी किससे प्राप्त होती है आपका, तो आपका अथर्ववेद में, तो कंफ्यूज नहीं होना है। उपवेद जो है आयुर्वेद है किसका, ऋग्वेद का, लेकिन ऋग्वेद में क्या जानकारी प्राप्त होती है, आयुर्विज्ञान की जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, सबसे नवीन वेद है, इसके अगर रचयिता का है तो अथर्वण एवं अगंडी रस जो है इसके आपके क्या है, रचयिता है, यहाँ देख सकते हैं आप। ठीक है, और ये अनार्यों द्वारा रचित माना जाता है। ठीक है, आर्य के बारे में क्या बताया था कि आर्य जो है मध्य एशिया से आए और जिन्हें श्रेष्ठ एवं कुलीन कहा जाता था, जो कि आपका वर्ण व्यवस्था में सबसे उच्च उच्चतम श्रेणी के अंतर्गत आते थे। चार प्रकार की वर्ण व्यवस्था बताई है, बताई गई है पिछले सत्र में आपका। पहला है आपका ब्राह्मण, ब्राह्मण, फिर उसके बाद क्षत्रिय, फिर वैश्य है, फिर शूद्र है। तो सबसे उच्च, उच्च वर्गीय कौन थे आपके, ब्राह्मण थे, जो कि आपका शिक्षा प्रदान करते थे। लेकिन ऋग्वैदिक काल में ब्राह्मण जो है, जो आपका वर्ण व्यवस्था है वो किस प्रकार थी, आपका कार्य पर आधारित थी। लेकिन जैसे ही उत्तर वैदिक काल आया आपकी वर्ण व्यवस्था कैसे हो गई, आपका जन्म पर आधारित हो गई। ओके, अब जन्म पर आधारित कैसे हो गई, याद रखना है कि आपका जैसे कि ब्राह्मण के घर में जो बच्चा पैदा होगा वो ब्राह्मण ही कहलाएगा, अगर क्षत्रिय के घर में जो बच्चा पैदा हुआ वो क्षत्रिय ही कहलाएगा। इस प्रकार से जो है आपका वर्ण व्यवस्था प्रारंभ हो गई उत्तर वैदिक काल में। लेकिन ऋग्वैदिक काल में ऐसा नहीं था। क्यों नहीं था कि वहाँ जो है कार्य पर आधारित था। अगर कोई क्षत्रिय के घर के बच-, क्षत्रिय के घर में अगर कोई बच्चा अगर सेवा का कार्य करना चाहता है तो वो बिल्कुल शूद्र कहलाता था, किसी प्रकार से कोई, कोई बाउंडेशन नहीं था। इस प्रकार से याद रखना है। आरण्यक, आरण्यक क्या है? आरण्यक वह ग्रंथ है जो कि ऋषि मुनियों द्वारा यानी जो आपके आर्यों द्वारा जाके किसमें रचा गया, मतलब लिखा गया आपका जंगलों में। तो उस प्रकार से याद रख सकते हैं। सिर्फ इतने ही याद रखना है, ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं याद रखना है। वन डे एग्जामिनेशन पे फोकस है हमारा, सारी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें याद रखेंगे। देन उसके बाद हम किससे रिलेट करेंगे, पेपर हॉल। पेपर हॉल में हमारा प्रेशर रिलीज होना चाहिए। सारी चीज़ें जो है हम क्या करेंगे साथ में लेके <clears throat> पेपर हॉल में अच्छे तरीके से क्वेश्चंस बनाएंगे। ओके, यहाँ देख सकते हैं आप, इसमें दार्शनिक एवं रहस्यात्मक ज्ञान की प्राप्त होती है। ठीक है, जन्म मृत्यु आत्मा वगैरह के इसमें आपका जानकारी प्राप्त होती है। ये कुल, कुल कितने हैं, छः हैं। या सीधा सीधा क्वेश्चन पूछता है कि आरण्यकों की संख्या कितनी है, तो आपका छः है। उसके बाद क्या आता है आपका उपनिषद। उपनिषद का तात्पर्य होता है कि गुरु के समीप बैठ के शिक्षा प्राप्त करना। ठीक है, जैसे उपनिषदों से बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं, अभी बताता हूँ, याद रखना है। उपनिषद कितने हैं आपके, 108 हैं, लेकिन प्रमाणित कितने माने गए हैं, 13। ठीक है, इसमें से जो अधिकतर प्रश्न देखने को मिलता है आपको मुंडकोपनिषद से मिलता है, जो कि सत्यमेव जयते कहाँ, कहाँ से लिया गया है, तो आपका मुंडकोपनिषद से लिया गया है। ठीक है, यम एवं नचिकेता की जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है आपका, तो कठोर कठोपनिषद से प्राप्त होती है। इस प्रकार से याद रखना है। सबसे पहला उपनिषद अगर किसे कहा जाए तो कौन सा है आपका, बृहदरायण उपनिषद है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना अनिवार्य है। ये सारी चीज़ें आप रिवाइंड करके एक बार देख सकते हैं और नोट भी करते जाइएगा, क्योंकि परीक्षा उपयोगी बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। अब उसके बाद ये कहाँ से आ गया भाई ब्लैंक, हाँ यहाँ याद रखना है हमें वेद और उसको पढ़ने वाला क्या कहलाता है, उसके बाद याद रखना है उसका उपवेद क्या है, उसके बाद याद रखना है उपवेद के ज्ञाता कौन है। तो इस प्रकार से चरण से इन सब सारी चीज़ों को याद रखेंगे, जैसे कि आसानी से ऐसे समझ सकते हैं। इसे याद करना अनिवार्य है, स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं आप, ठीक। अब देखिए <clears throat> यहाँ देखिए सबसे पहले लिखाया हुआ है वेद, कौन सा वेद है, देखिए लाइन बार से ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, इसी क्रम पे याद करें तो ज्यादा बेहतर है, ओके। अब यहाँ देखिए उपवेद इसका कौन सा है, तो उपवेद के बारे में जानकारी है। उपवेद के प्रवर्तक कौन है, मतलब उपवेद को जानने वाला या उपवेद को पढ़ने वाला कौन कहलाता है, तो इस प्रकार से है। देन उसके बाद एक स्ट्रक्चर पहले तैयार करना है, उसके बाद इसका ब्राह्मण ग्रंथ क्या है, उसके बाद इसके पुरोहित कौन है, मतलब कि आपका वेद को पढ़ने वाला कौन है, ठीक है। ये ब्राह्मण के पुरोहित नहीं है, वेद को पढ़ने वाले से तात्पर्य है, ठीक है। थोड़ा सा जो है यहाँ मिसमैच नहीं कर होने देना है। उसके बाद क्या है, इसका विषय क्या क्या है, मंत्र एवं स्तुति और बाकी सारी चीज़ों के बारे में हम पढ़ते हैं। यहाँ बैठ के, यहाँ जो है आपका किनारे से मैं आप लोग को समझाता हूँ। देखो यहाँ दिखाई दे रहा है ऋग्वेद, याद रखना है ऋग्वेद को पढ़ने वाला क्या कहलाता है, होत्री, जिससे कि प्रश्न हमेशा देखने को मिलता है, या होता है या होत्री कहलाता है, ठीक है। यहाँ आप होत्री भी लिख सकते हैं, ठीक, इस प्रकार से, ठीक। तो आपका पुरोहित कौन कहलाएगा, ऋग्वेद को पढ़ने वाला। सामवेद को पढ़ने वाला उद्गाता कहलाता है। देखो सीधा दिख रहा है, मैंने इसीलिए जो है वहां मैच करा दिया है, उद्गाता, ठीक है। सामवेद को पढ़ने वाला उद्गाता, कैसे याद रख सकते हो, सामवेद संगीत का वेद है जिसमें गाना पड़ता है, तो कौन गाएगा, उद्गाता गाएगा। इस प्रकार से तथ्य याद रख सकते हैं रिलेट करके। यजुर्वेद, यजुर्वेद को पढ़ने वाला कहलाता है उधरव्यू, क्या कहलाता है, उधरव्यू, ठीक है। तो ये थोड़ा सा यहाँ मिसटाइपिंग है तो कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। क्या कहलाता है, उधरव्यू, ठीक। उसके बाद याद रखना है अथर्ववेद को पढ़ने वाला कहलाता है ब्रह्मा, क्या कहलाता है, ब्रह्मा। यहाँ देखो सीधा सीधा लिखा है वो। तो इस प्रकार से हमने क्या याद किया, ऋग्वेद और उसको पढ़ने वाला, ठीक है, पुरोहित से तात्पर्य पढ़ने वाला, ठीक। उसके बाद क्या है, मैंने बताया ऋग्वेद का उपवेद क्या है आपका, क्या है आपका, यजुर्वेद, ठीक है। उसके बाद सामवेद का आपका क्या है, आ, मतलब उपवेद आपका गंधर्ववेद। कैसे याद कर सकते हैं, सामवेद संगीत का वेद है, ठीक है। तो गंधर्व से तात्पर्य क्या है आपका, थोड़ा प्यारा सा नजर आया तो गंधर्ववेद, ठीक है। यजुर्वेद, ठीक, इसमें यज्ञ एवं कर्मकांड के बारे में जानकारी मिलती है और जो है आपका इसका उपवेद है आपका धनुर्वेद। देन उसके बाद अथर्ववेद जो है आपका शिल्पवेद कहलाता है। इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखने हैं, ठीक। यहाँ जो हौच पौच लग रहा होगा इसको आराम से बैठ के अपने जहाँ आप आराम करते हो या जहाँ बैठते हो उसमें जो है इसे चिपकाना है और सारी चीज़ों को याद कर लेना है। बस मैं समझा देता हूँ एक प्रकार से, ठीक है। अब जो है यहाँ देखिए, अब यहाँ उपवेद को पढ़ने वाला क्या कहलाएगा, आ, आ, मतलब आयुर्वेद को पढ़ने वाला क्या कहलाएगा, प्रजापति, ठीक। उसके बाद आपका गंधर्ववेद को पढ़ने वाला नारद, धनुर्वेद को पढ़ने वाला विश्वामित्र और शिल्पवेद जो है आपका विश्वकर्मा पढ़ेगा। उसी प्रकार इसका आपका ब्राह्मण ग्रंथ कौन कौन का कौन सा है, तो ऋग्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है आपका ऐतरी ऐतरेय और कौशिकी, ठीक। इस प्रकार से पंचविश, षडविश, जैमिनी है ना, ये सब आपका किसका है, आपका सामवेद का ब्राह्मण ग्रंथ है, ठीक। उसके बाद है शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ और तैत्तिरीय ब्राह्मण किसका है? यजुर्वेद का है। उसके बाद है गोपथ ब्राह्मण ग्रंथ किसका है? तो आपका अथर्ववेद का है। इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना है। अब जानकारी क्या क्या मिलती है इसमें, इसे देख लेते हैं। ऋग्वेद में जानकारी मिलती है मंत्र एवं स्तुति की, संगीत की जानकारी मिलती है सामवेद में, यज्ञ एवं कर्मकांड की जानकारी किसमें मिलती है? यजुर्वेद में, और आपका चिकित्सा एवं जादू टोना की जानकारी किसमें मिलती है? आपका अथर्ववेद में। तो इस सारे तथ्य को हमें याद रखना जरूरी है। बिल्कुल इसे मिटाल देता हूं और इसे स्क्रीनशॉट जरूर एक बार ले लें आप, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए यहाँ देखिए, उसके बाद आता है वेदांग। वेदांग का तात्पर्य है वेदों का अंग से, और ये कितने हैं आपके? कुल छह हैं, ठीक है। और किस प्रकार से शिक्षा, व्याकरण, ज्योतिष, कल्प, निरुक्त, छंद, इसे याद रखना जरूरी है। तो वेदांग हमें याद होना जरूरी है, ठीक। उसके बाद है महाकाव्य। महाकाव्य दो है, रामायण और महाभारत, ठीक है। तो रामायण के रचयिता कौन? वाल्मीकि, ठीक है। उसके बाद महर्षि वाल्मीकि। उसके बाद आपका यहाँ दिखेगा महाभारत। महाभारत के है आपका वेद व्यास। इससे कंफ्यूज नहीं होना है कि सर ऋग्वेद की रचना आपने पिछली कक्षा में बताई थी कि आपका कृष्णदेव द्वैपायन जो है आपके, उन्हें वेद व्यास की उपाधि दी गई, कहीं वो वेद व्यास तो नहीं है? बिल्कुल नहीं, वो वेद वेद व्यास जो है उनको संज्ञा दी गई है वेद का संकलन करने के लिए, लेकिन आपका महाभारत के रचयिता कौन है? वेद महर्षि वेद व्यास। ओके, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और इसका याद रख सकते हैं, रामायण का अन्य नाम प्रश्न पूछा हुआ है, क्या नाम है आपका? चतुर्विंशति सहस्ति संहिता, ठीक है। चतुर्विंशति सहस्ति संहिता भी रामायण को कहा जाता है, ठीक। उसके बाद है आपका पुराण। पुराण के रचनाकार कौन है? लोमहर्षि जी, उसका पुत्र उग्रश्रवा, ठीक है। कितने पुराण है टोटल? 18 पुराण है। प्रश्न सीधा सीधा पूछा जाता है तो पुराण से याद रखना है 18 पुराण। आगे बढ़ते हैं, ये यहाँ देखिए दर्शन है। दर्शन शास्त्र से हमेशा प्रश्न पूछता है। डिटेल क्लास जो है आपका मेंस के अकॉर्डिंग होता है, मेंस से जो है आपका फिलोसफी के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसको मेंस में लिखना होता है। लेकिन याद रखिएगा यहाँ जो है हमें क्या याद रखना है, आपका दर्शन के ये वाले पोर्शन हमेशा पूछते हैं कि कौन जो है दर्शन, कौन सा दर्शन किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है, ठीक है। तो यहाँ देखो सांख्य दर्शन किसके द्वारा प्रतिपादित किया है? कपिल द्वारा जो है आपका सांख्य दर्शन प्रतिपादित किया गया है, ठीक है। न्याय दर्शन किसके द्वारा किया गया है? तो आपका बौद्ध गौतम के द्वारा किया गया है, सॉरी बौद्ध निकल गया है ना, जिसे आपका न्याय सूत्र भी कहा जाता है। देन आपका वैशेषिक किसका है? तो कणाद ऋषि द्वारा किया गया है, ठीक है, कणाद एवं उलूक ऋषि द्वारा किया गया है। इस प्रकार से योग किसका है? सबको मालूम होगा, पतंजलि, ठीक है, योग सूत्र कहा जाता है जिसे। पूर्व मीमांसा जैमिनी द्वारा और उत्तर मीमांसा किसके द्वारा किया गया है? आपका बादरायण द्वारा। देन उसके बाद आखिरी में चरवाक है, चरवाक संहिता है ना, चरवाक संहिता बहुत ही अगर पढ़ने जाए तो कुल हो जाएंगे, ठीक है। इसमें चलो पढ़ाई की ओर आते हैं, विचार नहीं करते ज़्यादा, ठीक है। जब तक जियो उधारी मांग के घी पियो, इस टाइप के तथ्य हैं जिसे याद करता है आदमी आराम से सोच समझ के, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आते हैं प्रश्न की ओर, पढ़ाई लिखाई करो, अधिकारी बनो, ठीक। अगला है हमारा सूची एक को सूची प्रश्न है हमारा, आपसे प्रश्न सत्र प्रारंभ हो रहा है तो प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आइए सूची एक को सूची दो में सुमेलित कीजिए एवं नीचे दिए गए कूट को की सहायता से सही उत्तर चुनिए। ओके ठीक है, क्या दिया है? ऋग्वेद और आपका इसमें उसके अप्रोच क्या क्या है, मतलब उससे आपकी जानकारी क्या क्या मिलती है, ओके, ठीक। तो ऋग्वेद से क्या प्राप्त होता है, देखो संगीत स्रोत, स्रोत एवं कर्मकांड, कर्मकांड तो इसमें जो है आपका यजुर्वेद में आएगा। तंत्र मत वशीकरण अथर्ववेद में सीधा दिखाई दे रहा है, ठीक है, अथर्ववेद का हो गए। स्रोत एवं प्रार्थनाएं, स्त्रोत एवं प्रार्थनाएं, स्त्रोत एवं कर्मकांड, ओके, स्त्रोत एवं कर्मकांड तो यजुर्वेद का ही होगा। तो स्त्रोत एवं प्रार्थनाएं सबसे पहला होगा ए का फोर, क्या होगा, ए का फोर <clears throat> दिखाई दे रहा है, ए का फोर कि, किसका किसका है, ये और ये मैं बताया हूँ, हमेशा अप्रोच ऐसा होना चाहिए। यजुर्वेद का अभी बताया मैंने, कर्मकांड वाला एरिया होगा तो बी का टू, तो बी का टू किसमें दिखाई दे रहा है, इसमें दिखाई नहीं दे रहा, पहले वाले में दिखाई दे रहा है, मतलब कि आपका आंसर क्या हो जाएगा फोर टू वन थ्री। तो सामवेद का क्या है, संगीत स्त्रोत सीधा दिखाई दे रहा है। अथर्ववेद आपका तंत्र मंत्र एवं वशीकरण, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया सबसे नवीन वेद और तंत्र एवं मंत्र, जादू टोना वशीकरण किसमें आपका अथर्ववेद में, ठीक है। पढ़ने मत भिड़ जाना, ठीक है, बहुत सारे लोग की मानसिकता ऐसी रहती है ना, पढ़ने बैठ गए, ऐसा नहीं है कि तंत्र मंत्र सीखना है ऐसे, ठीक है। और ये विशेष लोगों के लिए है जो इसको पर्सनली ला ले, आपका पढ़ाई करें इधर, ठीक है। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए एवं निम्न दिए गए हुए सुमेलित करें एवं निम्न दिए हुए कूट में सही उत्तर का चयन करिए, ठीक है भाई। अब देखो ऋग्वेद और एवं उसके किससे प्राप्त कर रहा है आपका, ब्राह्मण ग्रंथ से, तो आइए इसे बनाते हैं, ठीक है। ऋग्वेद एवं उसके आपका ब्राह्मण ग्रंथ, ठीक। तो ऋग्वेद का हो जाएगा आपका ऐतरेय ब्राह्मण, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका, एक अथरी दिखाई दे रहा है, एक अथरी ये दिखाई दे रहा है सी वाला, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है भाई, ठीक है, आराम से बनाए नहीं तो बोर्ड महोदय नाराज हो जाते हैं, ठीक है। तो एक अथरी दिखाई दे दिया। अब जो है सामवेद में क्या है आपका, सामवेद का याद करो, सामवेद का क्या हो जाएगा आपका, सामवेद का हो जाएगा पंचविश, षडविश याद किए थे, अथर्ववेद का हो जाएगा गोपथ, ठीक है, यजुर्वेद का हो जाएगा आपका शतपथ ब्राह्मण। तो इस प्रकार से ये तथ्य होंगे, देख लीजिए, मिला दिए, सी का जो है आपका वन सही है। आगे बढ़ते हैं ये, ठीक है, यहाँ से क्या है थोड़ा फोकस करना पड़ता है, कहीं गलत मार्क तो नहीं कर दिए करके, ठीक है। उसके बाद है यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है, सीधा सीधा आंसर याद रखना है, यज्ञ एवं विधि विधानों का आपका किससे संबंधित है, यजुर्वेद से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं, ये प्रश्न क्रमांक है, अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में किया गया है? कहाँ गया भाई नचिकेता और यम का संवाद? बोला था उपनिषद से पूछा जाता है प्रश्न। आइए देखिए सीधा सीधा इसका जो है बृहदारण्यक उपनिषद नहीं है तो पहला उपनिषद है बताया, ये हो जाएगा आपका कठोपनिषद इसका आंसर, ठीक है। कठोपनिषद में आपका यम एवं नचिकेता के बारे में वर्णन है। आगे बढ़ते हैं, ये अगला प्रश्न है उपनिषद पुस्तकें हैं। उपनिषद पुस्तकें जो है आपका याद रखिएगा धर्म पर, योग पर, विधि पर, याद रखिएगा दर्शन पर है जो है आपका उपनिषद पुस्तकें जो है बुक्स हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। आइए प्रश्न क्रमांक छह हमारा, निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का सही क्रम क्या है? देखो सही क्रम से भी प्रश्न याद रखना है हमें, ठीक है। सबसे पहले देखो वैदिक साहित्य संहिताएं, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, वैदिक संहिताएं, उपनिषद, आरण्य, सीधा सीधा ये है वैदिक संहिताएं, उसके बाद आता है आपका उपवेद, फिर ब्राह्मण है, फिर आरण्यक है, फिर उपनिषद है। यही पहला ऑप्शन सही होगा इसका, ठीक है, कहीं नहीं जाना है आगे, कंफ्यूज हो जाओगे। तो इस प्रकार का क्रम याद रखना, वैदिक साहित्य, ब्राह्मण, आरण्यक, फिर उसके बाद उपनिषद, इस प्रकार के तथ्य, इस प्रकार से प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अगला है प्रश्न हमारा <coughs> प्रश्न क्रमांक सात, सॉरी, निम्नलिखित में से कौन सा वेद आंशिक रूप से वद्य नहीं होगा जी, ठीक है, पद्य होगा, यहाँ गलत है, पद्य होगा, ठीक है, याद रखिएगा यजुर्वेद आंशिक रूप से क्या है आपका पद्य है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, और सामवेद जो है गद्य एवं पद्य दोनों है। अब उसके बाद प्रश्न क्रमांक आठ है, सत्यमेव जयते किस उपनिषद में है? तुरंत आंसर लगाओ, ठीक है, मुंडकोपनिषद, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये अगला है, निम्नलिखित में से किस उपनिषद में वाजपेयी यज्ञ की क्रियाओं के संबंध में उल्लेख है? याद रखिएगा बृहदारण्यक उपनिषद जो है उसमें वाजपेयी यज्ञ के बारे में पता चलता है, सीधा सीधा याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये अगला है हमारा भारतीय संस्कृति के अंतर्गत रीत का अर्थ क्या होता है, ठीक है, रीत का अर्थ बताइए भाई, लगाइए ऑप्शन, ठीक है। तो सीधा सीधा होगा इसमें, बहुत सारे रीत का मतलब कुछ और निकाल रहे होंगे, ये रीत सदा की क्या था, ये ये रीत सदा की प्रीत क्या था, ये कुछ ऐसे कुछ गाना है, ठीक है। कई लोग अलग वे पे भी जा रहे होंगे, रीत न जाने रिवाज न जाने, ऐसे प्रकार से कुछ और सॉन्ग सुना था मैं बीच में, ठीक है। तो याद रखिएगा इधर उधर के रीत में नहीं जाना है, रीत का मतलब जो है आपका सीधा सीधा लगाना है प्राकृतिक नियम से, ठीक। तो इस प्रकार से प्रश्न भी पूछे जाते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा प्रश्न क्रमांक ग्यारह, वैशेषिक दर्शन के प्रेरणा ऋषि का नाम क्या है? कौन से? वैशेषिक, याद रखना कौन है वैशेषिक? कणाद, कणाद ऋषि जो है आपका वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर हुआ था? याद रखिए पुरु और भरत कबीले के बीच में जो युद्ध हुआ था वो पुरुषणी नदी, जिसे कि आपका क्या कहा जाता है अभी के डेट में रावी नदी के तट में हुआ था, जिसका उल्लेख ऋग्वेद में हमें प्राप्त होता है, पहले ही बताया मैंने आपको। आगे बढ़ते हैं ये अगला है पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या कितनी बताइए, तुरंत आंसर लगाओ। पुराणों की संख्या अट्ठारह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए ऐसे मिलेंगे। संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? हिंदू धर्म में संस्कारों की संख्या सोलह मानी गई है, जो कि इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। इसमें आपका जन्म से गर्भपात, मतलब जब आपका गर्भ में बच्चा आता है उससे लेकर आपका कहाँ तक के, जन्म से लेकर मरण तक के याद रख सकते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं ये अगला है वैदिक काल में किस जानवर को अघन्या कहा माना गया है? याद रखिएगा वैदिक काल का सबसे मोस्ट बहुत महत्वपूर्ण जो है आपका क्या बोलते हैं, अगर कोई जानवर है, जंतु है, तो वो क्या है आपका गाय, अघन्या कहा गया है इसे, इसी के लिए युद्ध हो जाती थी, ठीक, गविष्ठी कहा जाता था इसे। आगे बढ़ते हैं ये अगला है तमसो मा ज्योतिर्गमय कथन है मूलतः, याद रखिएगा ये जो है आपका उपनिषदों का आपका कथन है। आगे बढ़ते हैं, आइए। ये रहा हमारा लास्ट जो प्रश्न पूछा गया था उसका आंसर, ठीक है। जो जो बच्चों ने सही आंसर दिया है, क्या क्या ऋग्वैदिक काल में जनता निम्न मुख्यतः किसमें विश्वास करती थी? तो बलि एवं कर्मकांड में क्या करती थी, विश्वास करती थी। बहुत सारे बच्चों ने बहुत सही आंसर दिया है, मैं उनको बहुत बहुत उत्साहवर्धन करता हूँ। और जो बच्चा इसे पूरा देख रहा है उससे भी चाहूँगा कि वो जो है आपका लास्ट का क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दे, ठीक है। आइए आज का प्रश्न देखते हैं। आज का प्रश्न है, आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम मिलता है। तो बिल्कुल सोच समझ के लगाना है, मैंने इसके बारे में बहुत बार टच किया है आप लोग को, ठीक है। इसी के साथ छात्रों यहाँ हमारा पार्ट टू ऋग्वैदिक काल का कंप्लीट होता है और जो है अगला हमारा आने वाला सेशन रहेगा बौद्ध धर्म और जैन धर्म से, महाजनपद काल से भी, तो उसके लिए बिल्कुल तैयार रहिएगा। पहले से आप रिवाइज कर सकते हैं सारी चीज़ें और साथ में जो है क्वेश्चंस लगा सकते हैं जल्दी जल्दी, एक क्विक रिवीजन फॉर्मेट फॉर्मेट में और एक Smart study format में भी आप अच्छी तरह से कवर कर सकते हैं। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।